अगर आप ढूंढ रहे हैं crispy chicken fry की रेसिपी और वो भी हो टेस्ट में ज़बरदस्त, तो ये परफेक्ट सी रेसिपी आपके लिए है। तो हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त शाजिया, आप सबका वेलकम है मेरे channel cook daily with Shazia में। आज की जो रेसिपी है वो क्रिस्पी होने के साथ साथ अंदर से इतनी जूसी और टेंडर है ना कि आपको भी बनाने के बाद मज़ा आ जाएगा। तो एक दफ़ा इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए तब देर ना करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम झटपट से अपनी रेसिपी की। यहाँ पर मैंने तकरीबन एक किलो चिकन को अच्छी तरीके से धोने के बाद तीन चार पानी से एक स्ट्रेनर के ऊपर रख दिया है ताकि इसका सारा पानी ड्रेन हो जाए। अब हमारे जो लेग पीसेज हैं, मैंने तकरीबन चार लेग पीसेज इसमें डलवाए हैं, उनके ऊपर हम कट मार्क लगवा लेंगे। और जो भी हमारे बड़े पीसेज होंगे, अगर आपके पास हैं बड़े पीसेज तो उन पर भी आप कट मार्क लगा लीजिए। हम कट मार्क लगाना ज़रूरी इसलिए समझते हैं ताकि हम जो मसाले इसमें लगाएंगे ना वो इसके अंदर तक जा सकें और परफेक्टली हमारी जो chicken fry बने ना वो बिल्कुल अंदर तक जूसी बने। तो मसाले अंदर तक घुसे, इसके लिए कट मार्क लगाना बहुत ज़रूरी है। अब हम सारे चिकन को बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ऐड करेंगे अपने मसाले। मसालों में हम सबसे पहले ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच के करीब हम नमक ऐड करेंगे इसके अंदर और साथ में ऐड करेंगे हम एक चम्मच भर करके चाट मसाला, जिससे इसमें एक टैंगी सा फ्लेवर आएगा बहुत ही ज़बरदस्त। साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच हम भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। साथ में हम इसके ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच तकरीबन कोई सा भी chicken fry का मसाला, जो भी कंपनी का आपके पास अवेलेबल हो, अगर हो तो डालिए, इससे खुशबू ज़बरदस्त आती है, नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच हम गाढ़ी दही ऐड करेंगे, दो चम्मच के करीब हम बेसन ऐड करेंगे और तकरीबन तीन से चार चम्मच ऐड करेंगे हम कॉर्नफ्लावर के। बेसन इसमें बाइंडिंग एजेंट का काम करेगा और जो हम कॉर्नफ्लावर ऐड कर रहे हैं वो करेगा हमारे चिकन को क्रिस्पी। और हम अदरक लहसुन को कैसे भूल सकते हैं, दो चम्मच भरकर हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे जो इसमें एक ज़बरदस्त फ्लेवर लाता है, तो ये तो बहुत ही ज़रूरी है। तो हम दो चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, साथ में ऐड करेंगे वन फोर्थ छोटा सा टीस्पून हम ऐड करेंगे फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहते हैं प्यारे से कलर के लिए तो यहाँ पर डालिए। एक नींबू का रस ऐड करेंगे, अगर नींबू का रस नहीं है आपके पास तो आप यहाँ पर विनेगर भी ऐड कर सकते हैं। एक नींबू का रस की जगह एक चम्मच विनेगर का यहाँ पर ऐड कर लें और अब इनकी प्रॉपर मिक्सिंग करें। कभी भी कोई भी chicken fry का आइटम वगैरह जब हम मैरिनेट करते हैं ना तो उसमें हमें मिक्सिंग ज़बरदस्त करनी है। तकरीबन एक से डेढ़ मिनट तक इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम प्रॉपर तरीके से सबको अच्छी तरीके से मसालों के साथ बिल्कुल लपेट देना है। और अच्छी सी मिक्सिंग करने के बाद हम इसको तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए कम से कम रेस्ट करने देंगे। और दो से तीन घंटे अगर आप इससे ज़्यादा देना चाहते हैं तो वो और भी अच्छा है, लेकिन कम से कम दो तीन घंटे इसको दे रेस्ट के लिए। जितना अच्छा आप इसको रेस्ट करने देंगे, उतना ही अच्छा अंदर तक आपका जूसी chicken fry बनेगा। क्योंकि अंदर तक इसके मसाले ऑब्जर्व करने के लिए थोड़ा तो टाइम आप इसको देंगे ना। चलिए तो हम इसको कवर कर देते हैं और मिलते हैं तकरीबन दो से तीन घंटे के बाद। अब यहाँ पर दो से तीन घंटे कंप्लीट हो चुके थे। हमने एक कढ़ाई के अंदर या पैन के अंदर अच्छी तरीके से मस्टर्ड ऑयल को गर्म कर लिया है। मस्टर्ड ऑयल में हम इसलिए बनाते हैं, इससे फ्लेवर ज़बरदस्त आता है। जब तक मस्टर्ड ऑयल अच्छी तरीके से गर्म नहीं होगा, हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। जब मस्टर्ड ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा एक एक करके हम सारे पीसेस इसके अंदर ऐड करते चले जाएँगे। पीसेस हमें बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं भरने हैं, इस चीज़ का ख्याल रखना है। कोटिंग हमारी इसलिए उतर जाती है क्योंकि हम अगर एक साथ भर करके इसके अंदर ऐड कर देंगे ना तेल के अंदर तो उसको स्पेस नहीं मिलता है। तो प्रॉपर fry करने के लिए अगर आपकी कोटिंग ना उतरे तो उसके लिए थोड़ा सा स्पेस दे करके जितने आराम से आपके तेल के अंदर ऐड हो जाएँ चिकन के पीसेस, बस उतने ही पीसेस इसके अंदर ऐड करें। गैस की फ्लेम का हम ख्याल रखेंगे। स्टार्टिंग में हम बिल्कुल हाई फ्लेम के ऊपर तेल को गर्म करेंगे और फिर उसके बाद हम मीडियम टू लो फ्लेम कर देंगे, ताकि हमारी तेल की जो गर्माई है ना वो बिल्कुल बैलेंस रहे। मीडियम फ्लेम के ऊपर हमारा चिकन बिल्कुल अच्छी तरीके से परफेक्टली अंदर तक गलेगा। स्टार्टिंग में हमें बिल्कुल भी चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना है, इसका भी हमें ख्याल रखना है। थोड़ी देर तकरीबन एक से दो मिनट के बाद ही इसको चम्मच की हेल्प से टर्न करें, आपकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं उतरेगी। और चम्मच को चलाने के टाइम पे हमें इस चीज़ का ख्याल रखना है कि हमें बिल्कुल हल्के हाथों से चम्मच को यूज़ करना है। बहुत ज़्यादा हम टाइटली और बिल्कुल मिक्सिंग करेंगे, बिल्कुल वैसा नहीं जैसे हम जिस कोई सालन वगैरह पका रहे हैं। बहुत ही हल्के से प्यार से हम इसको टर्न करते चले जाएँगे और हमारा क्रिस्पी सा परफेक्ट सा chicken fry बिल्कुल बन के रेडी हो जाएगा। जितनी ज़रूरत हो बस उतना ही चम्मच चलाएँ, अगर ज़रूरत नहीं है तो आप उसको बिल्कुल रहने दें। बीच बीच में एक आध दफ़ा चलाते रहें, वो अपने आप ही तेल के अंदर बिल्कुल परफेक्टली fry होकर के निकल जाएगा। अगर आपने ज़्यादा चम्मच का यूज़ करा तो आपकी जो कोटिंग है ना वो निकलने लगेगी। तो बस कुछ ही देर के अंदर जब आपको लगे कि ये बिल्कुल अंदर तक जूसी fry हो गया है बिल्कुल, अब बड़ा प्यारा सा कलर आ गया है तो बस एक एक करके उसको टोंग की हेल्प से या किसी भी स्ट्रेनर की हेल्प से निकाल के अपने प्लेट के ऊपर सर्व करें गर्मा गर्म। और अगर आपने इस chicken fry के साथ आप बना दिया ज़बरदस्त सी दाल fry की रेसिपी, जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तब तो भाई आपके घर में तारीफ़ों के पुल रुकेंगे नहीं। तो इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें और दाल fry की रेसिपी भी मेरी ज़रूर ट्राई करें, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो अब सोचना क्या है, बनाएँ और अपने तारीफ़ों के पुल ज़रूर बनवाएँ अपने घर में। घर में सभी को पसंद आने वाली ये रेसिपी है, तो बनाने से बनाने से बिल्कुल भी ना हिचकें।
चलिए, मेरी रेसिपी तो हो गई है बिल्कुल परफेक्टली तैयार। मैं चली इसको सर्व करने। अगर आपको मेरी ये chicken fry की ज़बरदस्त ही आसान सी रेसिपी पसंद आ गई हो तो मेरी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहेगी। चलिए तो आपकी दोस्त आपसे विदा जाती है, फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोस और नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।